हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Moms Babycare में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और चाहती हैं कि आपका बच्चा गोरा और सुंदर पैदा हो तो उसके लिए आप क्या खाएं, क्या पिएं और किस तरीके से खाएं, यह जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली सारी वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए। दोस्तों, वैसे तो काले और गोरे रंग में भेदभाव नहीं करना चाहिए, पर फिर भी जब आप बाहर जाते हैं और किसी और का सुंदर और स्वस्थ बच्चा देखते हैं तो आपके मन में यह ख्याल आता ही है कि काश ऐसा बच्चा हमारा भी हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि pregnancy में आप ऐसा क्या खाएं जिससे आपका बच्चा गोरा पैदा हो। तो आज के इस वीडियो में आपको तीन ऐसी चीज़ें बताऊंगी जिससे आपका होने वाला बच्चा सुंदर, गोरा और स्वस्थ पैदा होगा। सबसे पहली चीज़ है केसर। केसर का प्रयोग आप गर्म दूध के साथ रात में अवश्य करें। दोस्तों, आपको इस दूध का सेवन रात को सोते टाइम करना है। वैसे भी प्रेग्नेंट महिला के लिए दूध का उपयोग बहुत ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ ही आपको यह भी बता दूं कि केसर बहुत ही गर्म होती है, इसलिए शुरुआत के तीन महीनों में आपको केसर का उपयोग नहीं करना है। और आपको किस टाइम पे कितनी केसर लेनी है यह भी आप जान लें। अगर गर्मियों का मौसम है तो ऐसे में गर्मी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, इसलिए आपको केसर की दो से तीन कली ही दूध में डाल के लेनी है। अगर बारिश का समय है तो एक से दो कली का ही सेवन करें और सर्दियों के मौसम में आप चार से पाँच कली का सेवन कर सकती हैं। दोस्तों, मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि अगर आप इस प्रकार से केसर वाला दूध का उपयोग करेंगी तो इससे आपका होने वाला बच्चा गोरा पैदा होगा। दूसरा है नारियल पानी। ऐसा माना जाता है कि नारियल पानी गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और अगर आप इसका सेवन लास्ट के तीन महीने में करती हैं तो इससे आपका बच्चा हेल्दी पैदा होता है और उसके चेहरे पे रंगत भी आती है, क्योंकि इस टाइम तक बच्चा पूरा बन चुका होता है। अगर आपको नारियल पानी ना मिले तो इसकी जगह पे आप कच्चे नारियल का भी प्रयोग कर सकती हैं, पर अगर आपको नारियल पानी मिल जाता है तो यह काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि इससे आपकी बॉडी हाइड्रेट भी रहती है। तीसरी चीज़ है संतरा। गर्भवती महिलाओं के लिए संतरे का सेवन बहुत ही लाभकारी होता है। संतरे में अधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जिससे बच्चे का रंग साफ होता है। अगर आप तीसरे महीने से नौवें महीने तक डेली दो संतरे का सेवन करेंगी तो यह आपके बच्चे को गोरा बनाने में काफ़ी मदद करता है। संतरे का प्रयोग नाश्ते के बाद ही करें, खाली पेट संतरे का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यह थे वह तीन तरीके जिससे आपका बच्चा स्वस्थ और सुंदर और गोरा पैदा होता है।
तो दोस्तों, अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप हमसे पूछ सकती हैं। हम आपके हर सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, हमें आपके लाइक से बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।